Hello guys, welcome back again. I hope आप सब अच्छे होंगे और अपने अपनी लाइफ में अच्छा कर रहे होंगे। तो भाई एक और इंटरेस्टिंग वीडियो में आपका स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं Schengen visa से रिलेटेड। तो आज हम बात करेंगे Top 10 कंट्रीज की जिसमें आपको बहुत ही इजी अपॉइंटमेंट भी मिल जाती है और ऑब्वियसली वीज़ा भी मिल जाता है, क्योंकि उनका प्रोसेस थोड़ा इजी है as compare to other countries. तो भाई जैसा कि आपको पता ही होगा, अगर आपके पास किसी भी एक कंट्री का Schengen visa है तो आप टोटल 28 कंट्रीज में ट्रैवल कर सकते हैं। पहले ये 27 होती थी, अब ये 28 है। तो भाई इससे पहले मैंने बात करी थी Top 10 कंट्रीज की जिनका रिजेक्शन रेट सबसे ज़्यादा था। अगर आप वो चेक करना चाहते हो तो आप लिंक कैप्शन में अवेलेबल है, वहां से जाके वीडियो देख सकते हैं। तो चलिए इस वीडियो में बात करते हैं हम Top 10 कंट्रीज की जहां पे आपको वीज़ा इजीली ग्रांट हो जाता है और अपॉइंटमेंट भी मिल जाती है। तो विदाउट वेस्टिंग टाइम हम वीडियो करते हैं शुरू। सब्सक्राइब my channel जिन्होंने भी अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, क्योंकि मैं यहाँ पे इन्फॉर्मेटिव वीडियो डालता रहता हूँ। तो let's start भाई। जो सबसे पहली कंट्री है वो है आइसलैंड। आइसलैंड का रिजेक्शन रेट सबसे कम है, रिजेक्शन रेट उसका 2.2% है ओनली। तो वहां पे आपके लिए बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी है। अगर आपको आइसलैंड की अपॉइंटमेंट मिल जाती है तो आप बहुत ही इजीली वहां का वीजा एक्वायर कर सकते हैं। और आप एक बार आइसलैंड ट्रैवल करके आप किसी भी और कंट्री में भी शेंजन में ट्रैवल करेंगे तो आपको डेफिनेटली कोई भी प्रॉब्लम नहीं आने वाली। तो सेकंड कंट्री है भाई स्विट्जरलैंड। स्विट्जरलैंड का भी जो रिजेक्शन रेट है वो 10.7 है। तो मैंने 10.7 के साथ भी इस कंट्री को इसलिए इंक्लूड किया है क्योंकि यहाँ पे आपको अपॉइंटमेंट्स ज़्यादा अवेलेबल रहती हैं as compare to Spain, France, Germany. यहाँ पे आपको इजी अपॉइंटमेंट अवेलेबल रहती है। थर्ड नंबर पे कंट्री है वो है आपकी लाटविया। लाटविया की भाई अपॉइंटमेंट बहुत ही ज़्यादा अवेलेबल रहती हैं जब भी आपको अप्लाई करना हो, और उनका जो रिजेक्शन रेट है वो 11.7 है। अगर मैं बात करूं नेक्स्ट कंट्री की तो वो है इटली। इटली का रिजेक्शन रेट 12% है, बट इसकी भी अपॉइंटमेंट अच्छी खासी अवेलेबल रहती है as compare to other country. क्योंकि ये बात जब मैं अगर स्टूडेंट्स की बात करता हूं तो यार सबसे ज़्यादा मैक्सिमम जो स्टूडेंट्स को पता होता है वो 4-5 कंट्री ही मेन पता होता है। या तो आपको फ्रांस, स्पेन, या ज़्यादा से ज़्यादा आपको पता होता है जैसे जर्मनी का अप्लाई करना है या नॉर्वे वगैरह का। आपको और ज़्यादा कंट्रीज़ की अपॉइंटमेंट का पता ही नहीं रहता क्योंकि आप ट्राई ही नहीं करना चाहते आपको, क्योंकि जो आपके सराउंडिंग में भी लोगों को पता होगा वो मैक्सिमम इन्हीं कंट्री का अप्लाई करते हैं। और यहाँ की रिजेक्शन रेट का रीज़न भी यही है क्योंकि आप बहुत ज़्यादा अप्लाई करते हैं, that's why बहुत ज़्यादा स्टूडेंट्स को रिजेक्शन भी आने लग गई है अब Schengen visa में। रिसेंटली कुछ टाइम में बहुत ज़्यादा रिजेक्ट हो रहे हैं वीज़ा। तो भाई चलिए नेक्स्ट कंट्री की बात करते हैं। नेक्स्ट कंट्री है लग्जमबर्ग। लग्जमबर्ग का जो रिजेक्शन रेट है वो 12.7% है, बट उसके साथ साथ वहाँ पे अपॉइंटमेंट अवेलेबल रहती है, आपको इजीली अपॉइंटमेंट मिल जाएगी जब भी आपको अप्लाई करना हो। अगर आपको अपॉइंटमेंट नहीं मिल रही या किसी भी तरह की कोई हेल्प चाहिए तो आप मुझसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, मैं टू एंड हाफ ईयर से इसी फील्ड में काम कर रहा हूँ। तो भाई नेक्स्ट कंट्री की बात करते हैं। तो नेक्स्ट कंट्री है लिथुआनिया। लिथुआनिया की जो रिजेक्शन रेट है वो है 12.8%। तो भाई नेक्स्ट कंट्री है स्लोवाकिया। स्लोवाकिया की जो रिजेक्शन रेट है वो 12.9% है। तो भाई रिजेक्शन रेट तो अगर मैं मानूँ तो अच्छी खासी रिजेक्शन रेट है, बट आपको वीज़ा और अपॉइंटमेंट दोनों अवेलेबल मिल जाती है यहाँ पे इजीली, और आपको वीज़ा भी डेफिनेटली आ जाता है अगर आप एक अच्छी फाइल सबमिट करते हैं। तो अगर आपको मल्टी एंट्री वीज़ा आता है तो ज़रूरी नहीं है आपको स्लोवाकिया ही जाना है, तो आप और किसी कंट्री भी जा सकते हैं। तो भाई नेक्स्ट कंट्री है ऑस्ट्रिया। ऑस्ट्रिया की जो रिजेक्शन रेट है वो 14.3% है, तो मेरे ख्याल से बहुत ज़्यादा है, बट अगर आप एक अच्छी फाइल सबमिट करते हैं तो डेफिनेटली आपको वीज़ा आ जाएगा, तो आप ट्राई कर सकते हैं ऑस्ट्रिया का भी। तो भाई नेक्स्ट कंट्री है जर्मनी। जर्मनी का जैसा कि आप सबको पता ही होगा जो रिजेक्शन रेट है वो बहुत हाई है as compare to other countries. उसका रीज़न है क्योंकि बहुत ज़्यादा स्टूडेंट्स वहाँ पे अप्लाई करते हैं और आपको एक प्रॉपर फाइल अगर सबमिट करनी नहीं आती तो जर्मनी बहुत क्रिटिकल चेकिंग करता है फाइल्स की, तो आपको रिजेक्शन पक्का आ जाता है। इसलिए जर्मनी का रिजेक्शन रेट थोड़ा ज़्यादा है as compare to other country. वहाँ का रिजेक्शन रेट 14.8% तक है। तो भाई लास्ट बट नॉट लीस्ट वो है ग्रीस। ग्रीस की अपॉइंटमेंट बहुत ज़्यादा अवेलेबल रहती है और आपको बहुत ही ईजिली मिल जाएगी, जस्ट आपको थोड़ा सा टाइम देना पड़ेगा। और वहाँ की रिजेक्शन रेट है 14.8% के अराउंड, तो वहाँ पे भी आपको वीज़ा बहुत ही ईजिली ग्रांट हो जाता है। जहाँ तक मेरा एक्सपीरियंस है अब तक मुझे बहुत रेयर रिजेक्शन आया है ग्रीस का as compare to other country. तो भाई ये थी वो टॉप टेन कंट्रीज जहाँ पे आप अपना लक ट्राई कर सकते हैं, आपको बहुत ईजिली वीज़ा मिल जाएगा और अपॉइंटमेंट भी मिल जाएगी। तो अगर आपको भी वीडियो इंटरेस्टिंग लगी हो तो चैनल को कर लीजिए subscribe, and thanks for watching this video. Share and subscribe my channel please.